इसको सबसे पहले यह दोनों तरफ से डणियां तोड़ लेंगे यह तरीके से अब या तो ऐसे तोड़ लीजे दोनों तरफ से यह चोटे चोटे टुकड़ों में काट लीजे यह तो एक चक्कू की मदब से इसको ऐसे एक साइज में काट लीजे इसका सारा दोनों तरफ से निकाल देंगे डणिया उसके वाद धो के तब काटेंगे इसको गरम कडाही में आधा चमाच की करीब तेल डालेंगे इसके दो लाल मिर्च एक बड़ा प्यार दो कटे तमाटर अब हम इसके दो मिनाट तक भून लेते हैं तमाटर बिल्कुल सॉस हो चुका है और प्याज का भी कलर चेंज हो गया है अब इसे एक बॉल में निकाल लेते हैं अब ये तमाटर और प्याज को हम एक स्मूज सापेस्ट बना लेंगे अब हम इसी कडाही में एक बड़ा चमच तेल डालेंगे अब हम डालेंगे आधा चमच जीरा अब देखे जीरा क्रेकर होती पाई अब इसमों डाल गया टेंगे अब इसमों डाल गतेंगे अब इसमों डालेंगे अब इसमों भट्कान उठा के देख लेते हुँए अब इसमें डाले में आदा चमच हल्दी पोड़े एक चमच लाल मिर्च पोड़े दो चमच के करीब लसुन अधरफ का पेस्ट अब इस सारो मसालो को हमें अथी तरह में लाले में और जो यह पेस्ट बना के हम रखे थे अभी डाल देंगे इसमें अब इसे हम फिर से ढख देंगे और चार पार मिर्ट तक पकाएंगे अब हम डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार नमत और इस नमत को अच्छे तरह मिला लेंगे अब देखिए चार से पांच मिर्ट हो गया हैं और सब्जी पक्सुकी है अगर आपको पानी चाहिए तो इसमें पानी डाल सकते हैं हमें सुखा ही रखना इसलिए हम 4-5 मिनाड तक और भूनेंगे अब इसमें चार से पांच मिनाड तक हो गया है सब्जी भूनते हुए हम और देखिए कलर भी बहुत च्यारा आया है अब इसे हम एक बॉल में निकाल देते हैं अब इसे सारा एक बॉल में हम निकाल दिये हैं अब थोड़ी सी इसमें कटा हुआ धनिया डाल देते हैं अब फ्रास्वीन की चटपटी सब्जी बनके तयार है अब अपने घर में बनाईए खाईए इंजॉय कीजिए और कॉमेंट्स करके जिरूर बताईएगा कि कैसा बना पूरी वीडियो देखने के लिए थैंक्यू झाल झाल झाल